Hi friends, welcome to vidhyaa dot in. आज हम जिस यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं उसके लिए हमें कई सारे WhatsApp messages across the year आते रहते हैं और उसका नाम है ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY. इसमें एडमिशन कैसे होगा, क्या मैं डायरेक्ट एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकता हूं, किन किन कोर्सेज का यहाँ का प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, बीटेक कैसे यहां से कर सकता हूं, बीटेक करना कितना सही रहेगा, एमबीए कैसा है यहाँ का, इस तरह के काफी सारे क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, आज इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको हमारी इस वीडियो में मिल जाएगा। आज की वीडियो में हम इसके admission process, ranking, placement, offered courses, eligibility सभी की डिटेल में बात करेंगे। और अगर आप इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं, ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं, तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उस पर क्लिक करके आप सभी कोर्सेज की, सभी कोर्सेज के फीस स्ट्रक्चर की डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप हमसे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम या फिर हमारी वीडियो में कमेंट करके हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपके सभी क्वेश्चन के आंसर हम आपको जल्दी से जल्दी दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Get regular updates on courses, colleges, career and scholarships. Subscribe vidhyaa dot in.
सबसे पहले हम इसके बारे में थोड़ा ब्रीफ में जान लेते हैं। नाइनटीन ट्वेंटी का एस्टैब्लिशमेंट है, NAAC A grade central university है जो कि अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। लगभग ग्यारह सौ एकड़ के एरिया में इसका कंप्लीट कैंपस बना हुआ है। ग्यारह सौ एकड़ का कैंपस है, तो ये कैंपस नहीं, एक पूरा शहर बसा हुआ है। इस पूरे शहर में यानी कि इस पर्टिकुलर कैंपस में आपको सभी फैसिलिटीज जैसे कि decent classrooms, auditorium, library, separate boys and girls hostel, sports facilities, लगभग सभी चीजें विद इन the campus मिलती हैं। ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के तीन ऑफ कैंपस सेंटर्स भी हैं। ये सेंटर्स मल्लापुरम केरला, मुर्शिदाबाद वेस्ट बंगाल और किशनगंज बिहार में हैं। आप इन तीनों ही सेंटर से ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के सभी ऑफर्ड कोर्सेज को कर सकते हैं। अगर हम इसकी रैंकिंग की बात करें तो ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY को N I R F दो हज़ार बाईस में इलेवेंथ रैंक दी है। ओवरऑल इंडिया में इसकी इलेवेंथ रैंक है। इसके साथ साथ बीटेक कोर्सेज के लिए सैंतीस, लॉ के लिए ट्वेल्थ, मेडिकल कोर्सेज के लिए बाईस और एमबीए के लिए इसकी रैंक सत्तावन है। I hope आपको पता है कि अब आप vidhyaa dot in के थ्रू कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में ऑनलाइन वन क्लिक में अप्लाई कर सकते हैं और आपको काफी सारे एप्लीकेशन फॉर्म्स में डिस्काउंट भी मिल जाता है। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चेक कर सकते हैं। अब हम आपको यहाँ के ऑफर्ड कोर्सेज के बारे में बताते हैं। ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY से आप medical, agriculture, engineering, management, computer application, arts, science, law, nursing की फील्ड में सौ से भी ज्यादा U G and P G courses कर सकते हैं। अगर हम इंजीनियरिंग की बात करें तो बीटेक कोर्सेज आप यहां से computer science engineering, petrochemical, mechanical, electrical, civil, electronics, chemical engineering, food technology जैसी ब्रांचेस में कर सकते हैं। यहां की fees approx seventeen to nineteen thousand per annum की है।
अगर आप यहां से सेल्फ फाइनेंस सीट लेते हैं तो उसकी fees approx forty thousand per annum तक हो सकती है। एमटेक कोर्सेज के लिए आपको यहां से पच्चीस से भी ज्यादा स्पेशलाइजेशंस के ऑप्शन मिलते हैं। आप यहां से civil, computer, mechanical, petroleum, petrochemical, chemical engineering, electrical, electronics, software engineering, agriculture, food technology जैसी ब्रांचेस में एमटेक कोर्सेज कर सकते हैं। यहां की एमटेक की fees approx eighteen to twenty thousand per annum की है। मैनेजमेंट की फील्ड में आप यहां से एमबीए कर सकते हैं। एमबीए में आपको financial management, banking and finance, hospital administration, agri business जैसे स्पेशलाइजेशन भी मिलते हैं। एमबीए की फीस यहां की लगभग twenty two to twenty four thousand per annum की है, यानी कि आप यहां से कंप्लीट एमबीए लगभग चालीस से पैंतालीस हजार की फीस में कर सकते हैं। अगर हम लॉ की फील्ड की बात करें तो आप यहां से बी एल एल बी कर सकते हैं, जिसकी fees approx fourteen to fifteen thousand per annum की है। एल एल एम कर सकते हैं, जिसकी fees approx twelve thousand per annum की है। आप यहां से बी एस सी या M S C honours agriculture, mathematics, zoology, computer application, physics, chemistry, biochemistry, botany, zoology, statistics, home science, geography जैसी ब्रांचेस में कर सकते हैं, जिसकी fees approx nine to eleven thousand per annum की है। आप B A honours English, Hindi, Sanskrit, Urdu, geography ऐसे कई सारे स्पेशलाइजेशन में कर सकते हैं, जिसकी fees approx seven to ten thousand per annum की है। आप बीकॉम कर सकते हैं, जिसकी fees approx nine to eleven thousand, M Com कर सकते हैं, जिसकी fees approx seventeen to nineteen thousand per annum की है। मेडिकल एंड पैरामेडिकल की फील्ड में आप यहां से एमबीबीएस कर सकते हैं, जिसकी फीस अप्रॉक्स फोर्टी फाइव से फोर्टी नाइन थाउजेंड पर annum की है। एमडीएस कर सकते हैं, जिसकी फीस फोर्टी थाउजेंड पर एनम की है। इसके अलावा आप यहां से optometry, B P T, B S C nursing, B S C O T, M L T, B M R I T जैसे कोर्सेज में डिप्लोमा एंड डिग्री कोर्सेज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। देखिए, ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के ज्यादातर यूजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए आपके ट्वेल्थ में पैंतालीस टू पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इसी तरह से अगर आप यहां से पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन में पचास परसेंट एंड अबव मार्क्स होने चाहिए। देखिए, ये यहां का बेसिक क्राइटेरिया है, बट ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के किसी भी कोर्स में एडमिशन डायरेक्टली और मेरिट बेसिस पे नहीं होता है। आपको यहां एडमिशन सिर्फ और सिर्फ एंट्रेंस बेसिस पर ही मिल सकता है। लगभग सात से आठ ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें कि एडमिशन आपको सीयूईटी के बेसिस पे मिलता है, बट इस साल भी काफी सारे कोर्सेज में एडमिशन एएमयू में एडमिशन एएमयू एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पर ही हुआ है। तो अगर आप यहां से बीटेक, एमटेक, एमबीए, लॉ जैसे कोर्सेज करना चाहते हैं तो आपको एएमयू का एंट्रेंस एग्जाम देना होगा और उसी में आई हुई स्कोर, उसी में आई हुई रैंक के बेसिस पे आपको यहां पर एडमिशन मिल सकता है। अगर आप यहां से मेडिकल या फिर पैरामेडिकल कोर्सेज करना चाहते हैं तो इन सभी कोर्सेज में एडमिशन आपको नीट की काउंसलिंग के बेसिस पे, नीट एग्जाम के स्कोर के बेसिस पे ही मिल सकता है।
अब हम बात करते हैं यहाँ के प्लेसमेंट की। काफी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट होता है कि यहाँ से बीटेक, मैनेजमेंट, लॉ करके प्लेसमेंट मिलेगा या नहीं। तो मैं उनको बताना चाहूंगा कि ए एम यू के ज्यादातर courses like B Tech, management, law, medical, paramedical का प्लेसमेंट लगभग नब्बे टू पचानवे परसेंट का है। यहाँ का highest placement approx ten lakh per annum और average package approx three point five lakh का पर एनम का है। अगर आप यहां से B Tech, M B A, law, nursing, paramedical, B P T इस तरह के कोर्सेज करते हैं तो बिल्कुल भी आप टेंशन में मत रहें, बिल्कुल भी डाउटफुल मत रहें। अगर आपको यहां पर एडमिशन मिल जाता है, वैसे तो आप बहुत लकी होंगे अगर आपको यहां एडमिशन मिल जाता है, और अगर आपको एडमिशन मिल जाता है तो आप यहां से ये सभी कोर्सेज को हंड्रेड परसेंट बिना डाउट के कर सकते हैं। देखिए, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि लॉ के लिए इसकी रैंक ओवरऑल इंडिया में रैंक ट्वेल्थ है, बीटेक के लिए ओवरऑल इंडिया में थर्टी सेवन है, उसके साथ साथ एमबीए के इसकी एमबीए के लिए इसकी रैंक अराउंड सत्तावन पचपन के अराउंड है। तो इतनी अच्छी एन I R F ranking होने के बाद अगर यहां से आपको प्लेसमेंट नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं हो सकता है। तो आप इन सभी कोर्सेज में हंड्रेड परसेंट यहां पर एडमिशन ले सकते हैं and I am hundred percent sure कि आपको यहां से एक अच्छा प्लेसमेंट आसानी से मिल जाएगा। काफी सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY सिर्फ मुस्लिम्स के लिए है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। काफी सारे हिंदू स्टूडेंट्स भी यहां पर पढ़ते हैं और अगर आप भी हिंदू हैं तो भी आप यहां पर एडमिशन ले सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फ्रेंड्स, I hope हमारे इस वीडियो से आपको ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY की सभी इंफॉर्मेशन जरूर मिल गई होगी। अगर आप इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के इसके ऑफर्ड कोर्सेज, फीस स्ट्रक्चर के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप उस पर क्लिक करके सभी इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दें, फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर दें, जिससे कि आपको हमारे आने वाले नोटिफिकेशन, आने वाले कॉलेजेस के वीडियो टाइमली मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take good care of yourself. Bye bye.